Hi friends, welcome back to Education India. तो यहाँ पर आज हम लेकर आए हैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया योजना जो कि प्रधानमंत्री के द्वारा निकाली गई है। इसमें आपको श्रम योगी मानधन योजना के तहत हर माह तीन हज़ार रुपये मिलेंगे। लेकिन ये रुपये कैसे मिलेंगे और आपको कब मिलेंगे और इसके लिए जो आवेदन होता है वह कैसे करना है, ये सारी जानकारी मैं इस वीडियो में दूँगा। इसलिए वीडियो देखिए लास्ट तक और हर आदमी इस पेंशन को पा सकता है और कैसे पा सकता है, ये सारी चर्चा यानी जो भी डिस्कस होती है मैं आपको बताऊँगा कि आवेदन भी आपको कहाँ से लेना है और आवेदन आप कब से कर सकते हैं। सारी डेट यानी सारी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए वीडियो देखिए लास्ट तक और देखिए पूरा का पूरा। लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे एक छोटी सी एक गुजारिश कि यदि आप ऐसी ही हर अपडेट, काम की अपडेट आप पाना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल से जुड़ जाइए। और चैनल से जुड़ने के लिए आपको हमारे चैनल को करना होगा सब्सक्राइब और उसके दबा रहे हैं पास में आ रहे घंटी के निशान को। चलिए वीडियो करते हैं अभी स्टार्ट। तो प्रधानमंत्री यानी पीएम श्रम योगी योजना के अंतर्गत हर आदमी को मिलेगी तीन हज़ार रुपये की मासिक पेंशन, यानी हर माह तक उनको तीन हज़ार रुपया मिलेगा। लेकिन कब से मिलेगा और जो है आपको रुपया तीन हज़ार कैसे मिलेगा, ये मैं जानकारी दूँगा आपको इस वीडियो में। सबसे पहले हम बात करते हैं कि आपको जो ये पेंशन मिलेगा यानी कि तीन हज़ार रुपया मिलेगा, वह किन किन को मिलेगा, हर हर जो आदमी है उसको मिलेगा, हर श्रमिक को मिलेगा या फिर नहीं मिलेगा, यानी किन किन को मिलेगा ये तीन हज़ार रुपया। देखते हैं वह सारी जानकारी। तो देख तो यहाँ पे मैं बात कर लूँ आपको किन किन किसान जो है अब यानी किन किन को मिलेगा ये तीन हज़ार रुपया। तो पंद्रह हज़ार रुपये से जिनकी भी कम मासिक आय है, यानी कि एक महीने की जिनकी पंद्रह हज़ार रुपये से कम आय है, उनको ये इस पेंशन लाभ का लाभ मिलेगा। और इस योजना के लिए असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले 18 वर्ष से अधिक और 40 वर्ष से कम आयु के ही ऐसे लोग जो है पात्र होंगे और जिनकी मासिक आय जो है पंद्रह हज़ार रुपये से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और योजना में पंजीयन के लिए आधार कार्ड और बैंक में बचत खाता पासबुक की छाया प्रति होनी चाहिए। आवेदक को अपना मोबाइल नंबर पंजीयन के समय बताना होगा। हालाँकि आवेदक के स्व घोषणा की जांच नहीं की जाएगी। और दोस्तों अब इसमें भी एक पॉइंट आपके लिए है जो कि है आधार कार्ड को लेकर। दोस्तों आधार कार्ड क्या आपका मांगा जाएगा या फिर नहीं मांगा जाएगा, ये भी मैं जानकारी दे देता हूँ, क्योंकि किन किन ऐसे भी होते हैं व्यक्ति जिनका आधार कार्ड नहीं बना होता, तो आधार कार्ड आपके लिए दिक्कत साबित होगा या फिर नहीं होगा, ये देखिए एक रिपोर्ट के मुताबिक। तो मैं बात कर लेता हूँ आधार कार्ड की ही। तो आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। दोस्तों आधार कार्ड नहीं होता है तो इस योजना के लाभ से वंचित रह सकते हैं। लेकिन दोस्तों यदि आप आधार कार्ड करवा देते हैं तो भी कोई बात नहीं, और 18 से 40 साल के बीच वाला इसका फ़ायदा लेगा। आवेदन करने वाले व्यक्ति के पास सेविंग बैंक अकाउंट और आधार कार्ड होना बिल्कुल ज़रूरी है। अगर ये नहीं है तो आप इस योजना से वंचित रहेंगे।
अब दोस्तों सेकंड पॉइंट आ जाता है हमारे लिए, आपको जो ये आधार कार्ड वगैरह की बात हुई तो ये तो हुई बात है कि किन किन जो है जो है व्यक्तियों को इस लाभ मिलेगा, यानी कि पंद्रह हज़ार जिनकी आय है उनसे कम और जिनके पास आधार कार्ड और जिनके पास सेविंग बैंक अकाउंट है, यानी उनको ये जो है आधार कार्ड वगैरह हो गए तो उनको इसका लाभ मिलेगा। और जिनकी उम्र 18 से 40 साल के बीच होगी उनको इसका फ़ायदा मिलेगा। लेकिन इसमें भी ये बात आती है कि आप जो है इसका फ़ायदा कैसे लेंगे। अब तो बात हुई कि किन किन किसान ये पात्र होंगे, लेकिन अब बात होती है कि फ़ायदा कैसे लेंगे, यानी कि आपको क्या करना होगा इसके लिए, वह देखते हैं जानकारी। तो मैं बात कर लेता हूँ तीन हज़ार रुपये के लिए कि आपको क्या करना होगा। तो तीन हज़ार रुपये के लिए सबसे पहले तो आपको जो है एक तरह से निवेश करना होगा और निवेश करने के लिए आपको सालाना जो है एक तरह से कहें तो हर महीने कुछ ऐसी निर्धारित राशि है जो डाली जाएगी, लेकिन उसके लिए भी अलग अलग एक तरह से कहें तो कैटेगरी है जो कि आपको बनाई गई है, जिसके तहत आपको रुपये निवेश करने हैं। अगर कोई कर्मचारी उनतीस साल का है तो उसे इस योजना में पेंशन पाने के लिए साठ साल की उम्र तक हर महीने छः सौ सौ रुपये जमा कराने होंगे, यानी कि एक सौ रुपये हर महीने उसको साठ साल तक जमा कराने होंगे। और अगर कोई कर्मचारी अठारह साल की उम्र में इस योजना का लाभ लेता है तो उसे हर महीने पचपन रुपये जमा कराने होंगे। और ये स्कीम चालू वित्त वर्ष यानी 2018-19 से ही लागू हो जाएगी। तो ये स्कीम अब चालू है। अब दोस्तों बात आती है, ये निवेश की बात हुई वगैरह हुई बात हुई, सारी बात कर ली कि आपको पचपन रुपया है अठारह साल के हैं, और यदि आप उनतीस साल के हैं तो सौ रुपये आपको जमा कराने होंगे। और चालीस साल तक आप इसका लाभ ले सकते हैं, यानी कि चालीस साल और अठारह साल के बीच में है तो आप इस योजना का लाभ ले सकते हैं। यदि इससे ऊपर हैं तो आप बिल्कुल लाभ नहीं ले पाएंगे। अब दोस्तों लास्ट और फाइनल बात आती है जो आवेदन की बात आती है कि आप आवेदन कैसे करेंगे, इसमें आपको आवेदन कैसे करना है। तो सबसे पहले तो दोस्तों मैं बता देता हूं आवेदन करने से पहले कि आवेदन आपका स्टार्ट हो चुका है, पंद्रह फरवरी से स्टार्ट हो चुके हैं आवेदन। आप अब आवेदन की बात रहती है कैसे करवाना है, क्या-क्या आपसे मांगा जाएगा। तो जिला श्रम प्रवर्तन अधिकारी ने बताया है कि योजना में पंजीकरण के लिए श्रमिक अपना आधार कार्ड, बचत या जनधन बैंक खाते की पासबुक, मोबाइल नंबर लेकर आएगा। इसके साथ ही सहमति पत्र भी उसको देना होगा और इसके बाद श्रमिक का पंजीकरण होगा। पंजीकरण के बाद में सहमति पत्र उस शाखा में भी देना होगा जिससे श्रमिक का बैंक खाता होगा, तभी उसके खाते से अंशदान कटेगा, यानी कि जो पचपन रुपया है वह कटेगा और पचपन रुपया सीधा सीधा ट्रांसफर होगा सरकारी खाते में, और सरकारी खाते में ट्रांसफर होने के बाद में आप इस योजना का लाभ आसानी से ले पाएंगे। अब दोस्तों इसमें भी कुछ ऐसे क्लूज हैं जो कि आपको यहाँ पर फायदे देंगे और इसका लाभ से नुकसान यानी कि वंचित भी रखेंगे। दोस्तों वह क्लूज क्या है आपके लिए महत्वपूर्ण है, देखते हैं वह रिपोर्ट के अनुसार।
और आवेदक को पंजीयन के समय दिए गए अभिलेख को अपने बैंक में ही जमा कराना होगा। जमा अभिलेख के आधार पर ही लाभ आपको मिलेगा। ये भी बात आपके लिए पॉइंट की है जब आप पंजीयन कराते हैं। और दोस्तों, यदि आप 40 साल की उम्र आ चुके हैं, यानी कि 40 साल तक आ चुके हैं, तो दो सौ रुपये आपको जमा कराने होंगे। तो यहाँ पर यह भी बात है आपके लिए, यानी कि कुल मिला के जो कैटेगरी है वह है 18 साल से 40 साल तक। अब दोस्तों यहाँ पर पूरी जानकारी आप मैं बता देता हूँ आपको, एक टोल फ्री नंबर भी इसके लिए उपलब्ध है, वह आप कॉल कर सकते हैं वहाँ पर, और वहाँ पर कॉल करने के बाद में इसकी संपूर्ण जानकारी दे सकते हैं, ले सकते हैं वहाँ से। आपको टोल फ्री नंबर मैं दिखा देता हूँ आपको। तो टोल फ्री नंबर पर आप आसानी से जानकारी ले सकते हैं। और सरकार ने इस योजना के लिए जो टोल फ्री घोषित किए यानी कि जारी किए हैं, उसके मैं नंबर बताता हूं कि वन एट शून्य शून्य two six seven six eight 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 यानी triple eight toll free number इसके लिए जारी हो चुके हैं। और इस योजना का संपूर्ण जानकारी वहां से आप ले सकते हैं, जो कि अधिक जानकारी के लिए वहां से टोल फ्री नंबर आपके लिए उपलब्ध कराए गए हैं। सरकार ने योजना के लिए श्रम विभाग के कार्यालय L I C E P F O को श्रमिक सुविधा केंद्र बनाए गए हैं और एल आई सी पर आप जाकर आसानी से देख सकते हैं। एल आई सी हर जगह उपलब्ध है, तो एल आई सी पर जाकर आप देख ही सकते हैं, टोल फ्री नंबर की जानकारी ले सकते हैं या फिर कोई अन्य ऐसे संसाधन से आप इसकी संपूर्ण जानकारी ले सकते हैं। और दोस्तों एक यहाँ पे आपको मैं जानकारी दे देता हूँ कि आप जब आवेदन करते हैं वगैरह करते हैं, सारी जानकारी आप कंप्लीट हो जाती है, फिर भी आपके यदि कोई लफड़ा आ जाता है यानी कि कोई गड़बड़ी हो जाती है और आपको किसी कारण नहीं मिल पाती है पेंशन, तो वहाँ पर क्या होता है कि आप टोल फ्री नंबर से सहायता ले सकते हैं कि हमारी क्यों नहीं आती है पेंशन, यानी कि हमारे छः तीन हज़ार जो रुपये हैं वो क्यों नहीं आ रहे हैं। अब दोस्तों यहाँ पर आप के कोई ऐसा भी हो जाता है कि उनकी पेंशनर जो भरता है यानी कि जो तीन पचपन रुपये इन्वेस्ट करता है या फिर कोई अच्छा खासा रुपये इन्वेस्ट करता है और उसके साठ साल कंप्लीट हो जाने या बीच में उसकी मौत हो जाती है, मृत्यु हो जाती है आकस्मिक कारण के कारण, तो वहाँ पर क्या होता है कि आपको इस योजना का लाभ मिलता है या फिर नहीं। तो ये भी बात कर लेते हैं अभी हम। तो यदि पेंशनर की मौत हो जाती है तो पचास फीसदी भुगतान केंद्र सरकार करेगी। पेंशनर की मौत होने पर पेंशन का राशि का पचास फीसदी भुगतान केंद्र सरकार करेगी और पेंशन स्वतः फैमिली पेंशन में परिवर्तित हो जाएगी। और सहायक श्रमायुक्त गौतम गिरी के मुताबिक योजना के क्रियान्वयन के लिए उप श्रमायुक्त जो है कार्यालय में हेल्प डेस्क बन गई है और कर्मचारियों की तैनाती कर दी गई है। पंजीयन एल आई सी राज्य बीमा निगम और कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के कार्यालय में भी किए जा सकते हैं। तो ये यहाँ पर बात कर ली हमने पूरी की पूरी श्रम योगी मानधन योजना के बारे में, फुल डिटेल्स बताइए आपको कि किस प्रकार आपको फायदा लेना है, पूरी जानकारी दे दी है आपको हमारे इस चैनल के द्वारा, हमारे इस वीडियो के द्वारा। और दोस्तों एक आपसे छोटी सी है गुजारिश कि यदि आप ऐसी ही योजना का लाभ लेना चाहते हैं और आगे भी ऐसी हर अपडेट पाना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल से जुड़िए और चैनल से जुड़ने के लिए सब्सक्राइब तो आपको करना ही होगा और उसके पास ही में आ रहे घंटी के निशान को जरूर दबाना होगा। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही था आप सबके लिए। और दोस्तों वीडियो आगे से आगे भेजिए क्योंकि ये वीडियो आप और हम तक ना रहे, इसलिए इस वीडियो को कीजिए अधिक से अधिक शेयर और ये वीडियो हर तक पहुँचे, सारे को जानकारी मिल सके। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।